बच्चों, सौ सब प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। डिक्टेशन में आने वाले <clears throat> वाक्यांश देखें। आपराधिक मामले घोषित रूप से की ओर से <clears throat> आगे बढ़कर स्वागत योग्य है। <clears throat> Baahubali, अगले साल होने वाले चुनाव, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव, गैंगस्टर देखा जा रहा है। <clears throat> खुलेआम चर्चा अपने देश में हर बार निराशा कांग्रेस की ओर से रोकने के लिए राजनीतिक दल सुनिश्चित करने के साथ साथ विरोध किया जाए। पहले से ज़्यादा ज़रूरी है कि इतिहास गवाह है, जब जब तब तब मुँह की खानी पड़ी है। राजनीतिक पार्टी क्रियाकलाप से दर्शाना चाहिए, बदल चुका है। उम्मीद रही है कि लोकसभा चुनाव दिशा निर्देश सबसे बड़ा कारण है कि काबिल गौर है कि राजनीतिक चरित्र। तो बच्चों ये आउटलाइन देख लें अच्छी तरीके से। इसके बाद में सौ सब प्रति मिनट गति का डिक्टेशन दे रहा हूँ। यस, स्टार्ट डिक्टेशन। जब देश की लोकसभा में करीब तिरालीस प्रतिशत सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले घोषित रूप से दर्ज हो, तब किसी भी पार्टी की ओर से आगे बढ़कर यह कहना स्वागत योग्य है कि हम किसी माफिया या बाहुबली को चुनाव में नहीं उतारेंगे। उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने शुक्रवार को कहा है कि उनकी <clears throat> party अगले साल होने वाले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में बाहुबलियों या माफिया उम्मीदवारों को मैदान में नहीं उतारेंगी। मायावती की इस घोषणा को जेल में बंद गैंगस्टर से नेता बने मुख्तार अंसारी और <clears throat> उनके भाई से जोड़कर अगर देखा जा रहा है तो भी यह घोषणा अपने आप में उम्मीद जगाती है।
ऐसे ही एक एक दागी या <clears throat> अपराधी का टिकट कटना चाहे, चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि दुनिया को दिखाने के लिए बाहुबलियों का विरोध किया जाए और पिछले दरवाजे से उनको तरजीह मिलती रहे। दरअसल यही होता आया है। कोई एक पार्टी अगर बाहुबलियों को बाहर का रास्ता दिखाती है तो वे <clears throat> पहले से भी ज़्यादा आक्रामकता के साथ किसी अन्य पार्टी के टिकट पर या किसी पार्टी के सहयोग से चुनाव जीत कर आ जाते हैं। <clears throat> Bihar और उत्तर प्रदेश में ऐसे अनेक दागी हैं जो दो से तीन दलों की को अपनी सेवाएँ दे चुके हैं और उनके लिए लगभग हर पार्टी का दरवाज़ा कमोबेश खुला ही रहता है। जरूरी है कि बसपा बाहुबलियों को टिकट न देने के अपने प्रयास में कामयाब हो, जिससे दूसरी पार्टियों को भी सबक मिले। हर पार्टी को यह समझना चाहिए कि लोग अपराधी किस्म के उम्मीदवारों को पसंद नहीं करते हैं, लेकिन किसी न किसी मजबूरी या भय की वजह से कहीं-कहीं बाहुबलियों का पलड़ा भारी हो जाता है। इतिहास गवाह है, जब जब लोगों को मजबूत विकल्प मिला है तब तब बाहुबलियों को चुनाव में मुँह की खानी पड़ी है। राजनीतिक पार्टी कोई भी हो, उसे अपने क्रियाकलाप से यह दर्शाना चाहिए कि <clears throat> वह वाकई अपराध और अपराधियों के खिलाफ है। किसी भी पार्टी में योग्य उम्मीदवारों की कमी नहीं है, तो फिर क्यों बाहुबलियों को आगे आने दिया जाए। जमाना बदल चुका है। जो बाहुबली हैं उसकी खुलेआम चर्चा होती है। लोग पार्टियों के चरित्र को बार बार परखते हैं और निराश होते हैं। अपने देश में पहले भी कुछ नेताओं से लोगों को उम्मीद रही है कि वे दागियों को टिकट नहीं देंगे, लेकिन हर बार निराशा ही हाथ लगी है। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा की ओर से जीते उनचालीस प्रतिशत <clears throat> सांसद दागी थे, तो कांग्रेस की ओर से जीते सत्तावन प्रतिशत सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज थे। ये बात छिपी नहीं है कि अपराधियों को रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट या चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों की पालना भी सही ढंग से नहीं हो पाती है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि राजनीतिक दलों में अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई और सुधार की इच्छा शक्ति का अभाव है। ऐसे में बसपा की ओर से यह कहा जाना वाकई काबिल गौर है कि कानून द्वारा कानून का शासन सुनिश्चित करने के साथ साथ बसपा का संकल्प अब उत्तर प्रदेश की छवि को भी बदलना है। काश ऐसा हो तो उत्तर प्रदेश देश में राजनीतिक ताकत ही नहीं, बल्कि राजनीतिक चरित्र सुधार का भी नेतृत्व करता नजर आएगा। लोग भूल जाएँगे कि पहले किस पार्टी ने कितने दागी खड़े किए थे। गलत उम्मीदवारों की छंटनी शुरू हो तो ठीक है। बच्चों, एक बार फिर से आउटलाइन देख लें आप, इसकी अच्छी से प्रैक्टिस करें और उसके बाद इस डिक्टेशन को लें। आप आराम से इसको 100 120 की गति से लिख पाएँगे। धन्यवाद।